फास्टैग की बात की जाए तो यह अत्याधुनिक तकनीक है जिसके माध्यम से बिना हार्ड कॉपी के भी आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो है इस आरएफ टेक्नोलॉजी का यूज़ करके RFID का यूज़ करके उसके माध्यम से टोल प्लाजा से ईजिली जो है आप जा सकते हैं, अपने वाहनों को ले जा सकते हैं। और यह 15 दिसंबर से नेशनल हाईवे पर टोल टोल प्लाजा से गुजरने वाली चार पहिए वाहन पर फास्टैग लगाना अनिवार्य हो चुका है। फास्टैग बहुत ही इजी टेक्नोलॉजी है और बहुत ही सुविधाजनक जो है टेक्नोलॉजी है। हालाँकि ये जो है पूरी तरह से बेस्ड है आरएफ टेक्नोलॉजी के ऊपर, जिसमें जो भी डिटेल्स आपके अवेलेबल रहेंगे, जो भी उसकी वैलिडिटी रहेगी, जो भी डेटा आपका अवेलेबल रहेगा, जैसे इंश्योरेंस हो गया, आरसी हो गया और अन्य चीज़ें जो होती हैं, उस सब का डेटा जो है स्कैन करके आरएफ टेक्नोलॉजी से आपके अगले जो सिस्टम रहेगा उस पर चला जाएगा। इस प्रोजेक्ट के ऊपर हमने 2014 में काम कर रखा था, जिस जिस वजह से इसकी काफ़ी अधिक जो है जानकारी प्राप्त हो सकी है और काफ़ी अच्छा इसका एक डेमो मैंने तैयार किया हुआ था जो उस समय प्रोजेक्ट के ऊपर एप्लीकेबल था, जो कि 2014 के बाद से ही इसके ऊपर ट्रायल्स चल रहे थे और जाके 2019 में 15 दिसंबर को इसको अनिवार्य कर दिया गया है। केंद्र सरकार ने इस तकनीक का इस्तेमाल डिजिटल पेमेंट को बढ़ावा देने के साथ साथ प्रदूषण कम करने और लंबी लाइनों से निजात दिलाने के लिए कर रही है। लेकिन इसके बीच सबसे बड़ा सवाल यह है कि चार पहिए वाहनों के लिए फास्टैग कहाँ से मिलेगा और किसके लिए कितने खर्च करने होंगे। आज हम आपको इस इसी से संबंधित पूरी जानकारी देने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे हम कि क्या है फास्टैग। तो फास्टैग यह एक प्रकार का इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन तकनीक है, जिसको वो बोला जाता है इलेक्ट्रॉनिक टोल का कलेक्शन, और यह नेशनल हाईवे के टोल प्लाजा पर उपलब्ध है। यह तकनीक Radio Frequency Identification RFID की प्रिंसिपल पर काम करता है। इस टैग को वाहन के विंडो स्क्रीन पर लगाया जाता है ताकि टोल प्लाजा पर मौजूद जो सेंसर रहेगा वो उसे रीड कर लेगा जैसे ही आप टोल प्लाजा के नज़दीक पहुंचेंगे। जब कोई वाहन टोल प्लाजा पर फास्टैग लगाने से गुजरती है तो ऑटोमेटिक रूप से टोल चार्ज जो है उसे फास्टैग से ही कट जाएगा। इसके लिए वाहनों को रुकना नहीं पड़ेगा। एक बार जारी किया गया फास्टैग पाँच साल तक एक्टिवेट रहता है और इस बार एक बार में इसका रिचार्ज कराना पड़ता है, आपको एक ही बार में पूरी रिचार्ज करानी रहेगी। यह एक तरह का इलेक्ट्रॉनिक टोल कलेक्शन तकनीक है जो नेशनल हाईवे टोल प्लाजा पर उपलब्ध है। यह तकनीक रेडियो फ्रिक्वेंसी और की प्रिंसिपल पर काम करता है और इसकी सबसे खड़ी सबसे अच्छी जो बात यह है कि इसमें जो है आपका टाइम कम लगेगा, टाइम कंज्यूमिंग बहुत ही कम रहेगा। जैसे ही आप वहाँ टोल प्लाजा पे पहुँचेंगे ऑटोमेटिकली इसको आइडेंटिफाई करेगा, डिटेक्ट करेगा और आपको अलाउ कर देगा।
अब बात कर लेते हैं इसको कैसे हम लोग ले सकते हैं, कहाँ से ये मिलेगा। तो अपने वाहन के लिए फास्टैग खरीदना बड़ा ही आसान है। नई गाड़ी खरीदते समय ही डीलर आप डीलर से आप फास्टैग प्राप्त कर सकते हैं। वहीं पुरानी वाहनों के लिए इसे national highway point of sale से खरीदा जा सकता है। इसके अलावा फास्टैग को प्राइवेट सेक्टर के बैंकों से भी खरीदा जा सकता है। इसका tie up national highway authority of India से होता है। इसमें सिंडिकेट बैंक, Axis bank, IDFC bank, HDFC bank, SBI bank, ICICI bank से इसे प्राप्त कर सकते हैं। आप चाहे तो पेटीएम से भी फास्टैग को खरीदा, खरीद सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ती है, वो कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जिनकी इसे ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप किसी पॉइंट ऑफ सेल यानी पीओएस से फास्टैग खरीदते हैं तो आप कुछ डॉक्यूमेंट देने होंगे। आपको इन डॉक्यूमेंट्स की ओरिजिनल कॉपी भी साथ ले जानी होगी ताकि वेरीफाई किया जा सके। इनमें वाहन का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट यानी आरसी, वाहन मालिक का passport size photo, KYC documents होना चाहिए। इसमें आप driving licence, PAN card, passport, voter ID card या आधार कार्ड शामिल हो सकता है। डॉक्यूमेंट की ज़रूरतें इस बात पर निर्भर करती है कि आपका वाहन प्राइवेट है या कॉमर्शियल। अब बात करेंगे हम इसको इस्तेमाल करने का जो तरीका है। सबसे पहले तो फास्टैग के लिए आपको प्लास्टिक कवरिंग उतार कर इसे वाहन के विंड स्क्रीन पर लगानी होगी। पहली बार इस्तेमाल कर रहे यूजर्स को इसके आ, आ, इसे ऑनलाइन वॉलेट से लिंक करना होगा। इसके लिए उन्हें उस बैंक की वेबसाइट पर जाना होगा जिन्हें फास्टैग खरीदा है और उसके बाद दिए गए स्टेप को फॉलो करने के बाद इस्तेमाल किया जा सकता है। इस वॉलेट को ऑनलाइन रिचार्ज किया जा सकता है और फास्टैग अकाउंट से हर बार पैसे कटने के बाद इसका एक एसएमएस अलर्ट आपको भी आता रहेगा जैसे जैसे जहां जहां आपका ये अमाउंट कटेगा। अब इसके कुछ फ़ायदे हैं, जो फ़ायदे जैसे कि फास्टैग इस्तेमाल करने का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है कि टोल प्लाजा पर लंबी लाइन नहीं लगानी पड़ेगी। साथ ही पेमेंट की सहूलियत की वजह से किसी को नकदी साथ रखने की ज़रूरत नहीं होती है। टोल प्लाजा पर पेपर का इस्तेमाल भी कम होता है। लेन में वाहनों की लंबी लाइनें कम होने से वजह से प्रदूषण भी कम होगा। फास्टैग के इस्तेमाल से कई पर, कई तरह का कैशबैक ऑफर, अन्य ऑफर भी आपको प्राप्त हो सकते हैं। तो फास्टैग की ये पूरी जानकारी और पूरी इन्फॉर्मेशन थी। मैं आशा करता हूँ दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप अपने राय अवश्य ही हमें कमेंट में दीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नए update के साथ, नई जानकारी के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। आपका दोस्त socialbiku फिर अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। फास्टैग की बात की जाए तो यह अत्याधुनिक तकनीक है जिसके माध्यम से बिना हार्ड कॉपी के भी आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो है इस आरएफ टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, RFID का यूज़ करके उसके माध्यम से टोल प्लाजा से ईजिली जो है आप जा सकते हैं, अपने वाहनों को ले जा सकते हैं। और यह 15 दिसंबर से नेशनल हाईवे पर टोल टोल प्लाजा से गुजरने वाली चार।